हेलो फ्रेंड्स, मैं सुचिता आपका स्वागत करती हूँ फूड किचन लैब में। मार्केट में जो केक मिलता है वो हम सबको पसंद आता है क्योंकि उसका एक अलग सा टेक्सचर होता है, अलग सा टेस्ट होता है। तो आज वही टेस्ट और वही टेक्सचर का केक मैं आप लोगों को घर में बता बनाना बताऊंगी और वो भी बहुत ही कम प्राइस में बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि जो मार्केट का केक है वो हम लोग घर में किस तरीके से बनाएंगे। तो उसके लिए हम लेंगे एक पैन और उसमें हम लोग डालेंगे बटर। मार्केट में जो हम लोग केक खाते हैं जनरली उसमें बटर का यूज़ करते हैं, बट हम लोग जो घर में केक बनाते हैं उसमें हम लोग जनरली तेल का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम लोग बटर से टेस्ट बनाएंगे तो टेस्ट बिल्कुल मार्केट के केक जैसा आएगा। आप चाहें तो इसमें तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आधा बटर आधा तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मैं आप लोग को मार्केट जैसा केक बता रही हूँ इसलिए मैंने पूरी तरीके से बटर का ही यूज़ किया है। और इसमें हम लोग डालेंगे पिसी हुई चीनी और अब इसको हैंड बीटर से या जो इलेक्ट्रिक बीटर होता है उसकी हेल्प से हम लोग इसको अच्छे से बीट कर देते हैं ताकि जो बटर और चीनी है आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए और एक सॉफ्ट सा हमको इसको बीट करके तैयार करना। आप देख रहे हैं कि दोनों आपस में अच्छे से मिक्स हो गए हैं और कितना ये सॉफ्ट तैयार हुआ है बनके। क्योंकि अभी थोड़ा सा ठंड का मौसम है इसलिए हो सकता है कि जो बटर है आपका बहुत जल्दी रूम टेम्परेचर पे नहीं आए और रूम टेम्परेचर में आने के बाद भी उसको बीट करने में थोड़ा सा आपको डिफ़िकल्टी हो सकती है, बट वो आराम से बीट हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं जो बटर है बहुत सॉफ्ट और फ्लफ़ी हो गया है। अब यहाँ पे हम लोग इसमें डालेंगे थोड़ा वनीला एसेंस और उसको डाल के इसमें हम लोग थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। क्योंकि हम लोग मार्केट का केक बना रहे हैं तो मार्केट के केक में आपने देखा होगा कि टूटी फ्रूटी रहती है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे मल्टी कलर टूटी फ्रूटी का मैंने इस्तेमाल किया है। और इसमें हम लोग ने डाला है थोड़ा सा मैदा। मैदा को टूटी फ्रूटी में कोट करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब हम लोग बैटर में टूटी फ्रूटी डालते हैं, अगर उसमें मैदा कोट नहीं होगा तो सारी टूटी फ्रूटी आपकी नीचे जाके बैठ जाएगी। केक में बीच बीच में जो टूटी फ्रूटी आती है वो इसी वजह से आती है। तो इसको हमने अच्छे से कोट कर लिया। अब इसको हम लोग साइड में रख देते हैं। और अब जो हम लोग ने बटर को बीट किया था उसमें एक छन्नी लगा के हम लोग जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उसको हम लोग छान देते हैं। तो यहाँ पे मैंने टोटल डेढ़ कप मैदे का इस्तेमाल किया है। तो जो मार्केट में केक होता है उसमें एक अलग सा जो टेक्सचर आता है वो अब मैं बताती हूँ वो किस वजह से आता है। यहाँ पे क्या करते हैं कि हम लोग जितना मैदा लेते हैं उतने ही चम्मच उसमें हम लोग इस्तेमाल करते हैं कॉर्न फ्लोर का। यहाँ पे मैंने डेढ़ कप मैदा लिया था तो मैंने डेढ़ चम्मच कॉर्न फ्लोर का इस्तेमाल किया है। उसके साथ ही डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर। यहाँ पे जो हम लोग बटर इस्तेमाल किए थे, वो थोड़ा सा सॉल्टी बटर था, इसलिए हम लोग यहाँ पे नमक का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर बटर आपका अनसॉल्टेड बटर है तो हल्का सा नमक ज़रूर डालिएगा। और इसके बाद हम लोग इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा मिल्क पाउडर। इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को डाल के हम लोग छान लेते हैं। और छानने के बाद हम लोग इसको अच्छे से इसमें फोल्ड कर देंगे। देखिए इस तरीके से हम लोग इसको फोल्ड कर रहे हैं। और अब इसमें हम लोग थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते जाएँगे और हम लोग केक का बैटर तैयार करेंगे। जो दूध हम लोग ने यहाँ पे लिया है वो रूम टेम्परेचर पे हम लोग ने यहाँ पे लिया है। तो अब मैंने अभी यहाँ पे थोड़ा एक साथ सारा दूध नहीं डाला है थोड़ा थोड़ा करके हम लोग दूध डालेंगे। और अब हैंड बीटर या इलेक्ट्रिक बीटर की हेल्प से हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए बैटर अभी भी थोड़ा सा गाढ़ा है, इसलिए थोड़ा सा दूध और हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब ये बिल्कुल जो बैटर है एकदम बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये बैटर बन के तैयार हुआ है। तो जो मार्केट का केक होता है, आपने उसमें ध्यान दिया होगा हल्का सा वो पीले कलर का होता है। तो यहाँ पे हम लोग डाल रहे हैं हल्का सा येलो कलर। अगर आपके पास वेनिला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर है तो उसको भी हम लोग स्टार्टिंग में जब हम लोग सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाले थे उस समय उसको अगर आप छान के डाल देंगे तो आपको यहाँ पे येलो कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हो गया हमारा केक का बैटर बन के तैयार। और अब हम लोग इसमें डालेंगे जो टूटी फ्रूटी हम लोग ने कोट करके रखी थी, उसको अब हम लोग इसमें डाल देते हैं। तो इस तरीके से डालने से टूटी फ्रूटी आपको हर जगह मिलेगी। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी हमने बचा ली है, जिसको हम लोग ऊपर से डेकोरेट करेंगे। तो ये देखिए, इसको हम लोग ने अब कर दिया है मिक्स। तो ये केक का बैटर अब हमारा बन के तैयार है। अब इसको हम लोग डाल देते हैं केक टिन में, जिसको मैंने ऑलरेडी पहले से ग्रीस करके रखा हुआ था। चारों तरफ इसके हम लोग ने तेल अप्लाई कर दिया है। अब इसको इसमें डाल देते हैं बैटर को। और अब इसको डालने के बाद इसको हम लोग हर तरफ से इस तरीके से अच्छे से फैला देंगे। तो ये हो गया हमारा जो मार्केट का केक आता है, उसकी प्रिपरेशन हमारी अब लगभग हो गई है। अब इसको हल्का सा टैप करेंगे ताकि जो अगर बीच में एयर बबल्स हैं वो पूरी तरीके से निकल जाए। और अब इसके ऊपर हम लोग डेकोरेट करेंगे जो हम लोग ने टूटी फ्रूटी बचा के रखी हुई है, उसको अब हम लोग इसके ऊपर से गार्निश कर देते हैं। आप चाहें तो इसके ऊपर से कुछ काजू या बादाम से भी गार्निश कर सकते हैं।
गार्निश करने के बाद आप देखेंगे कि इसमें थोड़ा सा मैदा नीचे से बचा हुआ है तो उसको हम लोग हटा देंगे। और अब इसको हम लोग कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं या ओटीजी में भी इसको हम लोग बेक कर सकते हैं। तो मैं इसको ओटीजी में बेक कर रही हूँ। तो एट ओटीजी को हम लोग ने 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे हम लोग इसको 25 से 30 मिनट के लिए हमने इसको बेक किया। आप देख रहे हैं कि इसका जो कलर है वो कितना अच्छा आया है और जो हम लोग ने टूटी फ्रूटी डाली थी वो भी हमारी पूरी ऊपर सेट है, बिल्कुल भी नीचे नहीं बैठी है। तो चलिए अब ये बिल्कुल कम्प्लीटली ठंडा हो गया है तो अब हम इसको डिमोल्ड कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं कि कितने आसानी से ये निकल गया है और जो बाहर का टेक्सचर है वो भी इसका कितना अच्छा आया है। और अब मैं इसको काट के आपको दिखाती हूँ कि ये जो केक है वो हमारा कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। बहुत ही आसानी से ये केक कट रहा है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको काटा है। जो स्लाइसेस है वो हम लोग अपने हिसाब से इसको पतला या और मोटा जैसे भी काटना है उस तरीके से हम इसको काट सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको एक पीस निकाल के दिखाती हूँ। बहुत ही ज़्यादा Soft केक ये बन के हमारा तैयार हुआ है और वो भी मात्र थोड़े से प्राइस में। मार्केट में जो केक मिलता है बहुत ही महंगा मिलता है और जो हम लोग घर में केक बनाते हैं उसकी आधी कीमत में हमारे घर में ये केक बन के तैयार हो जाता है। तो ये केक आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस केक को अपने घर में ज़रूर ट्राई करिए, डेफिनेटली आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो तब तक।